कि भारत सरकार के भी सारे प्रियास वहाँ पे निरर्थक सावित हो रहे हैं वो दोनों समधाय को मिला के विश्वास में लेके कोई फैसला होता है तो जरूर निदा निकलेगा ये बात जरूर है इसलिए सरकार को और मुस्तहदी से काम करना चाहिए अभी तक तो ये उनका मतलब फेलियर ही हो रहा है हमने वीडियो नहीं देखा है कि वीडियो में क्या है लेकिन ये तो पिछले कई महीनों से स्पस्ट है कि भारत सरकार के भी सारे प्रियास वहाँ पे निरर्थक सावित हो रहे ग्रे मंतरी भाड़त सरकार के खुद कई बाड़ वहां गय हैं दो-दो-तीन-तीन दिन रुख के समिक्षा किये हैं नियंतरन को का रिविव किये हैं लेकिन इस्थिती नियंतरन में नहीं आ रही है इसलिए ये जरूर चिंता की बात है और इसमें सरकार को और मुस्तेदी से बात करके सभी पक्षों को विश्वास में लेके सब लोग जानते हैं वहाँ दो समधाई का जंजट है तो मेति समधाई और कुकी समधाई वो दोनों समधाई को मिला के विश्वास में लेके कोई फैसला होता है तो जरूर निदान निकलेगा, ये बात जरूर है कि अभी तक जो केंदर सरकार वहाँ पे काम किये, ग्रेमंतरी स्वेंग काफी उसमें फुरू में लगे हुए थे, सरकार भी वहाँ भाजबा किते हैं, इसलिए वहाँ इस्तिती नियंतरण में नहीं आना, ये चिन्ता की बात अबस्चन है, और तुकि वह हमारा सीमा छेतर है, और सीमा के दूसरी तरफ हमारे कोई मित्र नहीं रहते हैं, इसलिए और ये बात हमारी चिन्ता बढ़ाता है। इसलिए सरकार को और मुस्तहदी से काम करना चाहिए। अभी तक तो ये उनका मतलब फेलियर ही हो रहा है। को उपर उठा रहा है। दो ही बात है कि अगर आप सच्चे बिहारी हैं तो ये आपको अच्छा लगेगा। और अगर ये चीज़ आपको अच्छा नहीं लगता है इसका मतलब आप सच्चे बिहारी नहीं। बेल आइकन दबाना न भूले।